हलो दोस्तो आपको श्वागत करता हूँ तौरंग इलेक्ट्वारिस चनल में तो दोस्तो आज ये वीडियो का अंदर आपको LG TV जो LG एक LCD TV में रिपेर करके देखाऊंगा बहुत ही पुराना सा ये TV है पुराना मोडल है बार ये कोई भी एक T Recordian Repair का ने के लिए कोशिस किया बार ये नहीं कार पाया तो मेरा पात ये customer ले खाया और मैं और ये TV को रिपेर किया है तो किस तरह मैं रिपेर किया? तो ये फॉल過去 में देखा, मैं YouTube पर भी सार्च करके देखा ताकि इस तरह पर कौन पोजिशन से हो सकता है, कौन पोजिशन से अता है, तो YouTube पर ये पैनल का उपर डीटेल्स कुछ भी वीडियो नहीं है, और ये प्राब्लम को उपर भी वीडियो डीटेल्स नहीं मिला, तो इसलिए दोस्ते ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग वीड मिला, बहुत ही आलाख सक फॉल मिला, जो आपको ये वीडियो का अंटरेटल्स बरता हूंगा, आप ये वीडियो सुरु से लाज तक देखेगा, तो निव टेगनिशन और पुरा न टेगनिशन आलाख सक नोलेज मिल जाएगा, तो चली मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हू तो दोस्तों देखे, ये जो LG कंपनी का LCD TV है, इसका प्रोब्लेम किस तरा आता है, चली मैं आपको सप्लाई देके देखोंगा, ठीक है दोस्तों, तो मैं टेबिल पर राखका है, चली मैं सप्लाई दे देता हूं, और आप स्क्रीन पर फॉलो किजिए, देखे इसका जो प तो दोस्तों अब देख सकते हो, इसका जो लाइट आप केमरा पर देखा जाता है कि नहीं, तब भी आप देख सकते हो, अच्छा करके देखने का बद पता चल जाए गया, तो चली कोई बाद नहीं, मैं एक बार standby करके, और standby आपको देखाँगा, तो दोस्तों मैं standby किया, अन कारने का बाद स्क्रीन पर देखिए यह देखिए तीनों लाइनिंग देखा जाता है और कुछ भी सिगनल लेखा भी नहीं देखा जाता है तो दुस्त चलिया यह फोल्ट आपको देखाया और इसका पीछे जो बैक कावर का पीछे इसका मोडेल नमबर अब आच्चा करक नहीं है और नीचे साइड थोड़ा यह फाटा देखा जाता है और यह इस इंपूट का और यह पोजिशन कुछ भी स्कुरूर नहीं है इस तरह उपिन करके कास्टमर लेकर है इसका बैक कवर को मैं उपिन किया आप देख सकते हो यह कितना पुड़ाना टीबी है तो इसका पहले थोड़ा सबसब करना पड़ेगा क्योंकि बहुत दिन से लागदाईयों पड़ा हुआ है तो दोस्तो यह वीडियो आप स्किप मात कीजिए क्योंकि न्यू टिगनीशियन को भी बहुत नॉलेज मिल जाएगा ठीक है थोड़ा सबसब करने का बाद इसका पैनल फास् देख लीजिए और दोस्तो देखिए LCD का ठीक है तो दोस्तो यह LCD डिस्पले है जो पैनल है तो दोस्तो यह अच्छा करके आपको इसलिए देखाना चाहता हूं कि किस तरह देखा जाता है और देखने का बाद इसका model नंबर भी आपको देखा है इसका अंदर जो मेर माधर चल जाएगा तो इसलिए इसका मेर माधर यह पैनल का सप्लाइवल यह भी एक बार चेक करना पड़ेगा तो अब देख सकतो यहाँ पर यह जो panel हे सप्लाइव पॉयंट है यहाँ पर देखिए एक फ्यूज लगा हुआ है और यहाँ पर यह पर यह भीश का बाद यहाँ प DC to IC पर यह लाइन का भी चेक करना पड़ेगा और इसका जो बाइसिंग जो अलग अलग फोल्टेज है साउट पूट और इनपूट होता है सभी बोल्टेज याग बद चेक करके देखना पड़ेगा और उसका पहले आपको देखाना चाहते हूं कि देखिए यह इसका जो कॉ माच यह 6 कॉफ है और कुछ भी इसका जाला हुआ फाटा हुटा कुछ भी नहीं नजर में नहीं आ रहा है इसलिए कुछ फोल्टेज जरूर चेक करना पड़ेगा तो दोस्त चलिए इसी टाइम मैं मीटर लेकर आपको देखांगा मीटर को मैं DC रेंज पर सिलेक्ट किया औ ठीक है चलिए इसी टाइम मैं कुछ फोल्टेज चेक करके देखांगा एक बार साप्लाई देके आपको देख करता हूँ ठीक है चलिए मैं साप्लाई दे दिया इसका इंडिकेटर यहाँ पर आन हो गया है और यह तीन चार बर ब्लिंक होने का बाद यह आन हो जाता है और चलिए इसका फास्ट जो पेनेल साप्लाई होता है यह 5-vol का साप्लाई सेट है तो दिक्यों देखिये इसका 5-vol supply है gestellt. इसका 5-vol supply होकि है और उसका बाद चलिए आपको step-by-step सव्य वोल्तेज सेट करके देखांगा आप मीटर पड भी ध्यान दिजिए ठीक है तो यह जो supply इन्पूट होता है फास्ट इसका बाद आपको जो देखोंगा कि ये DC to IC से जो VDD voltage output होता है यहापर test point है VDD का देखिए VDD voltage आपर जो test point है इसका voltage देखिए 12V तो दोस्ते ये भी ओक्के है ठीक है और उसका बाद चलिए आपको और कुछ voltage चेक करके देखोंगा कि यहापर एक test point है ठीक है यह test point आपको देखाना चाहते हो पाच्चा करके देखिए यह देखिए यह जो भीरी यह जो भीरी test point है यह आप और voltage देखिए 12V यह OK है और उसका बाद यह आप और एक test point है यह visual का ठीक है ठीक है जो test point है यह visual वोल्ट यह पर देखिए minus 5V हो रहा है ठीक है visual VOLT minus 5V हो रहा है लगदा है यह भी वोल्ट टोक्य है और उसका बाद यहाप और और जो test point देखा जाता है देखिए भी कम वोल्ट यहाँ पर एक test point है यह become volt दोस्तो देखिए यहाँ पर 5 volt सो हो रहा है become volt यहाँ पर 5 volt सो हो रहा है यहाँ पर become volt का test point है तो उसका बात से लिए यहाँ पर आपको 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 अब कुछ test point का voltage देखाँगा कि यहाप और VGH दोस्तों यह जो VGH पॉइंट है यह आप और दिखे 27 वोल्ट मोजूद है तो दोस्तों यह लाइन भी ओक्य है अप अच्छा करके दिखे यहाप और जो VGH 27 वोल्ट यह ओक्य है और उसका बाद आप और कुछ वोल्टेज दिखाना चाहते हूँ कि आप देखे यहाप और तो इतना सबकुछ volog तो एक के दिखा जाता है बाट और जो अलाग अलाग voltage देखी यहाप और दो regulator दिखा जाता है यह regulator supply अगबर देखना पड़ेगा तो दोस्ते यह regulator supply कितना बोल्ट देखे 12 फोल्ट ठीक है 12 फोल यह regulator supply ओक्के है और यह regulator का जो middle pin यह पिन पर भी 12 फोल्ट यह देखा जाता है ठीक है और उसका बाद यह regulator का उपर पिन पर कितना बोल्ट 5 फोल्ट देखे दोस्तों यह आपर 5.2 फोल्ट देखा जाता है और उसका नीचे यह regulator का नीचे कितना बोल्ट देखे आपर 5.3 फोल्ट यह देखा जाता है तो उसका बाद यह अग regulator है, यह regulator का middle pin यह pin पर दीखे, 0.1 यह पर voltage नहीं है तो दोस्तों यह regulator का दोनों side पर कितना फॉल्ट भी एक बार दीखना पलेगा ये पिन पर कितना फोल्ट देखिए 5.23 वोल्ट दोस्तों ये रेगुलेटर का नीचे पिन पर कितना फोल्ट ये पिन पर 5.3 वोल्ट Actually दोस्तो यह जो regulator का यह pin पर फुल मिलते है यह side से voltage इधर आता है और यह regulator pin पर जितना फुल मिलते है यह फुल इधर आता है But middle pin पर कुछ भी फुल नहीं है Finally दोस्तो पैनल का सब कुछ voltage टेस्ट करने का बाद मौन में जो पाता चला इसका side cop होगा तो यह side cop का problem हो सकता है इसलिए मैं Google पर चेक किया कि यह जो panel है इसका side cop तीनो है तो उसका बाद मैं अच्छा करके देखा कि यह जो LCD का panel है Side उपर से कुछ भी cop नहीं देखा जाता है मौन में बहुत कुछ doubt चाल रहा था और उसका बाद मैं Google पर जब मैं चेक किया चेक करने का बाद पाता चला कि इसका अंदर जो रूट की नो कफ होगा तो इसलिए मैं सिध्धन किया कि यह panel को open करना पड़ेगा तो आपको अच्छा करते चारो साइड में देखाना चाहता हो पाद चारो साइड एक पर देख लिए और चलिए उसका बाद मैं यह पैनल को open करूंगा और यह जो में इसका चारो साइट भी देखा जाता है इसलिए मैं थोड़ा समय साइब कर लेता हूँ और दोस्तों इससे का सुमाई मेरा दोस्त और मैं दोने एक्सम कर रहा हूँ और दोस्तों बहुत ही सब्धने से यह कम को करना पड़ेगा और मैं वीडियो बना रहा हूं इसी टाइम ठीक है दोस्तों और उसका बाद मैं कुछ फोल्टेज चेक करके देखूंगा और एक बास सप्राइ देखे भी देखूंगा कि इसका प्रब्लेम सॉल्फ होता है कि नह होगा तो इसका जो कॉफ है यह जो साइट कॉफ देखा जाता है यह तीनों कॉफ का डाटा सीट मेरा पास भी नहीं है मैं गोगल से चेक करूंगा चेक करने का बाद इसका जो टेस्ट पॉइंट है जो अलग-अलग टेस्ट पॉइंट देखा जाता है सब का भोल्टेज ट पूप करने का बद तो उन्याटा दखी क निच्छे वाला कॉफ है यह कॉफक इस्तार है टॉपका using देख सकते हो no signal लिखा दिखा जाता है और यह ताच करने का बद कभी-कभी रूख जाता है no signal डिस्प्लेपर आ जाता है रूख जाता है कभी-कभी दोस्ते no signal double image भी दिखा जाता है तो दोस्तो इसलिए मून में लागधा है कि यह कॉफ का फॉल्ट है तो यह कॉफ को अच्छा करके देखने का बद सब कुछ पता चल जाएगा तो दोस्तो देखे इसी टाइम आपको जो देखाना चाहता हूं देखे अभी इसी ट अधिनल्य रेडि हो गिया आप देख सकतो यह नो स्थिग्नाल लेखा आ गिया तो इसका मेन फॉल्ट जो मिला आपको देखना चाहता हूं कि देखे यह जो साइट कौफ है ठीक है यह जो फ़ास्ट बाला कौफ है यह साइट कौफ इसका अनदर एक जो पॉइंट यह से मै jumper किया, ठीक है, आपको सब कुछ देखांगा, clear करके यह jumper कीया, यह jumper का test point यहां पुड़ है, आपको मैं clear करके देखनाच आजाता हूं, अब देख्यें, यह Point है, GSP ठीक है दोस्तों, अब आच्छा करके देख्ये GSP यह test point है, हिहां से मैं यह जो COP का GSP point होता है इसका साथ मैं jumper किया jumper करने का बाद इसका problem solve हो गया तो दोस्तों यह जो test point है दिखिए G O E यह भी एक test point है और G H C यह भी एक test point है यह जो तीनो test point है यह test point का जो supply यह COP का अंदर भी जाता है तो दोस्तों आवर जो COP का अंदर जो voltage जाता है यह पेनल का अंदर सब कुछ लेखा है जो आपको देखाना चाता हूँ कि आप यहाँ पर follow कर सकतो कि दिखिए VGH यहाँ पर लेखा आप देख सकतो VGH ठीक है VGH और VGL तो VGL भी यहाँ पर लेखा है आपको देखाना चाता हूँ कि देखिए यह जो पॉइंट है अप आच्छा करके देखिए तो यह पॉइंट सब कनेक्शन में चेक किया मेरा दोस्त है दोनों मिलके मैं टेस्ट किया हम लोग टेस्ट करने का बद सब कुछ कनेक्शन सही मिला भोल्टेज भी सही मिला तब भी लास्ट में आपको टाच करके भी देखा है कि यह टाच करने का बद प्रॉब्लेम देखा जाता है अभी दोस्तों देखिए यह पॉइंट टाच करने का बद कुछ भी प्रॉब्लेम नहीं आ रहा है बाट स्क्रीन पर देखिए टाच करके भी आपको देखाता हूँ नो सिगिनल जो देखिए ट्लियार देखा जाता है ठीक है तो यह जामपर कारने का बाद यह प्रॉब्लम सॉल्फ हो गया ठीक है दोस्तो तो चलिए पूरा फेटिंग्स कारने का बाद पिक्चर देखे भी आपका अगवार देखाऊंगा ठेका दोस्तो 海ं को किया थेका अगवार देखाऊंगा ऑन को interrupted